अभी और खेला हो वे जी हाँ आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ रेचा सिंग पश्चिम बंगाल की सीह मम्ता बैनार जी अपनी परंप्रागत सीट भवानी पूर्ष से चुनाब लड़कर विधान सवा पहुंशने के तयारी में है मम्ता बैनार जी का रास्था साफ करने के लिए इस सीट से मौझूदा विधायक शोबंदेव चेटार जी ने पत से इस्तिफा दे दिया है उनके इस्तिफे को विधान सवा के स्पीकर बिमान बैनार जी ने ततकाल सुईकार कर लिया है ममता बानाज़ुई ने कहा कि शोभन देव ने खुद इस्तिफा दिया है और उनके उपर कोई तवाम नहीं है गौड तलब है कि ममता बानाज़ुई पहले भी भवानिपूर सीट से ही चुनाप लड़ती रही है लेकिन इस बार उन्होंने नंदिग्राम से उतरने का फैस्टा लिया था नंदिग्राम में उन्हें अपने ही पुराने सिप्लह सलाह और बीजेपी के देटास रुबेंदू अधिकारी के सामने हार सुईकार करनी पड़ी थी नंदिग्राम से हार के बाब जूत वहे मुख्यमंत्री बनी हैं ऐसे में उन्हें छे महिने के अंदर विधासवा की सदस्रता हासल करनी होगी जिसकों लेकर कयास लगाए जा रहे हैं कि तर्मूल सुप्रिमो मम्ता बनर जी यहां से उप्चनाब लड़कर विधासवा का रास्ता तैक करेंगे कि हमारा चीफ मिनिस्टर जो नंदिग्राम से लड़ा था उदर में जो भी कारण है इलेक्शन कमिशन का जो सिस्टेम में हार गिया लेकिन उसने शो महिने के लिए चीफ मिनिस्टर बना अब मेरे दाइत है मैंने सोचा कि उसको तुछ से एक बार क्लिक्शन में ख़़ा होना पड़ेगा और भवानिपूर से वो दो बार पहले जीता है हमारा पाड़ी का लीजर से हमसे बात हुआ क्या किया जाएगा बात हुआ तो मैंने जब सुना जिए चीफ मिनिस्टर भवनिपूर से खाला होने चाहता है तो मैंने मैं भी चाहता था कि कि महांता भवनिपूर जी नहीं रहेगा चीफ मिनिस्टर तो यह सरकार चलाने का हिम्मत किसी के पास नहीं है तो मैंने यह सोचा है कि महांता भवनिपूर जी को मैं हमारे जाएगा छोड़ देना चाहिए तो मैंने अपनी सिद्दान लिया कि किसी को प्रेशर नहीं है आपको थोड़ना होगा परीनि बोला मैं अपनी सित्व लिया कि हमारे लीदर के लिए मैं यह जाएगा छोड़ देता हूं डेड़ाँ मेरा भविष्षत क्या हो गवागा ओ मतमारज जितिक यह थिखाए तो आपको बता दे कि पश्चिर बंगाल विदासवा चुना भले ही ममता बनार जी जूएत गई हो हलाकि फिलाल अभी मुख्यमंत्री है ममता बनार जी बश्चिर बंगाल की लेकिन अभी उनको और भी रास्ता तै करना होगा और साफ तोर पर भी जो खेला था वो अभी रह गया है बंगाल में अभी भी और खेला होबे को लेकर लगातार जो दोनों ही पार्टिया है से और आपको बताने कि छे महिने के अंदर मामदा बनार जी को चीतना होगा और आज जब में सीवर्श रचा करेंगे में साथ मेहमान जोड़ चुके हैं प्रवक्ता बीजेपी के हैं अजया सेनी अजया जी स्वागत था अपका न्यूस इंडिया में और में साथ जोड़ चुके हैं नेता हैं टीमसी के दया श्रंकर सिंग्ग दया श्रंकर जी आपका बहुत वह स्वागत हैं जोड़ चुके हैं समधाता है जैपुर से लाइफ जोड़े हुए है रहमत उल्ला खां पहले आपका रूख करना चाहते हूं क्योंकि जिस तरीके से लगातार हालकि पश्रमंगाल में ममदा बनेंजी सरकार तो बनी गई है क्योंकि टीमसी ने जिस तरीके से वहाँ पर वहुमत हासिल किया वो काविर तारीफ था लेकिन अब अभी जो खेल है वो खेल बाकी रहे गया है अब जिस तरीके से खबरे लगाता सामने आरिक भवा चुकी थी अब उनको फिर से चुनाव लड़ने के लिए मैदान में आना होगा उनको सीट फिर से जीतनी होगी क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर देखिए नंदी ग्राम का जो सीट का मामला था कुछ चैनलों पर डिबेट भी हुआ कि दीदी ने 21200 वोटों से चुनाव जी सीयम की सपत ले चुकी हैं और भावानीपूर से जो विदायक हैं हम लोगों के चटर जी उन्होंने स्विच्छा से इस्थिपा बे दिया है और उन्होंने कहा है कि दीदी जब सीयम बनेंगी तो जो बंगाल को जो सही दिशा देनी है देश को सही दिशा देनी है जो दीद बना मोदी चुनाओ था मोदी जी का पूरा बंगाल ने जिस परकार चुनाओ हराया है मोदी जी को पूरे बंगाल में और ये बंगाल की जनता जानती है लेकिन वहां पर क्या हुआ नंदी ग्राम में क्या हुआ कि दिदी को एलाउंसमेंट होने पर कई चैनलों पर डिवेट होने के बाद बाद में छे बजे बताया गया कि वो चुना वहार जाती है तो बड़ा यह व भी एक खेला काई भी सह रहा है तो यह किलियर है और दीदी चुनाओ यहां से लड़ेंगी और अच्छे वोतों से जीतेंगे और बंगाल को पूरे देश को कादे से बाएंगी चलि गोना सीटें बीजेपी ने इस बार जीती है एक अच्छी बात है यहां पर कहने करें बीजेपी की जो एक अच्छी तस्वीर थी वो यहां पर निखर कर सामने आई है फिलाल अब भवानिपुर से मम्ता बर्ण जी चुनाब लड़ने के लिए जा रही हैं क्या कहेंगे इस झाल भानुस को बताना चाहूंगा कि उन्होंने अपनी मर्जी से शीफा दे दिया है यशे नहीं है जी कुछ अनितिक घबाव होता है उसे के कारण चलते इननहें इस स्साफ दिया है बिसक्त इतने भी बfires अगर ईजन अगर अगरशने मर्जी च्टे श्टीफा दिया है त प्रवक्ता महुदय के पार्टी में इसा चलता होगा हम लोग के पार्टी में ऐसा कुछ भी नहीं होता है किसी के दबाओ की राय नीती और जुम्ला छोडने की राय नीती तरह तरह के प्रफगंडा लगा के जाच कराने का तरह तरह की ऐसा कुछ भी हमारे पार्टी में नहीं होता है हर एक कारीकरτα अपने मुक्षया के लिए तत्पर रहता है आहम लोगों के लिए चुनाओं मे जीत हासिल करना मकसद नहीं होता है किसी के बातों को जुमला बताना और इस परकार का जूट बोलना ऐसा नहीं होता है और अपने से अपने मुख्या के लिए जो है हमेशा तैयार रहते हैं जिसका ये नतीजा जो मिला है तीसरी बार देदी इतना परचन मौमद से जीती हैं तो इसमें छोटे से बड़े कारिकर्टा से लेके बिरायक से लेके मंत्री तर सभी लोग पार्टी के साथ में अपने कुछ नहीं होता है वो अपने पार्टी के बखान कर रहा हूंगे चली मैं सब्सक्राइब मेरे साहियोगी लाइफ जोड़े हुए है रहमतुल्ला खा रहमतुल्ला दोनों ही जो पार्टी के नेता है एक दूसरे पर आरो परतरोप लगा रहा हैं बीजेपी कह रही है कि कही करें केई शोबन देपर दवाब डाला गया है सिस्था देने के लिए लेकिन टी आमसी कह रही है कि कोई दवाब नहीं डाला गया बलकी नहीं खुद है क्वण अपनी मर्जी से अपनी राजा को जिताने के लिए उन्होंने इस्तिफा दिया है वह माइब इचांग गउन् और यहां पर सोबन देव को जो चुनाव लड़ाया था वहां से जीत गए है अब जब यह सीट छोड़ने वाली बात है क्योंकि मुख्यमंत्री उनको रहने के लिए 6 मेने से पहले पहले उनको विदान सबाब में पहुंचना जरूरी है और विदाय का चुनाव लड़ना जर सीट देते हैं तो उनकी खुशी के बात है अग उदर बीजेपी आरोप लगा रही है कि इनकी इनका दवाब है यह पार्टियों का आरोप परत्यारोप है लेकिन मुख्यमंत्री की परंपरागर सीट है अब यह देखा जाएगा जो की करशी मंत्री जो सोभन देव है उनको इस सीट पर ही वह आपस लड़ना चाहते हैं यह खुद वह उन्होंने सीट दिये इसा कहा जा रहा है टीमची की तरफ से कहा जा रहा है लेकिन उतर बीजेपी आरोप लगा दिये कि उन्हों पर दवाब है दवाब जो अपनी पार्टी के लिए कोई का काम करते हैं आपनी पार्टी के मुख्या के लिए कोई काम करते हैं तो बीजेपी भी काम करते हैं तो सब को यह निका जा सकता है उस पार्टी के नेता का उस पार्टी के मुख्या का उस पार्टी के लिए कुछ भी कर सकते हैं जो पार्टी के लिए तो भी नेता अपनी पार्टी के लिए निस लगात रहती है तो इस बार भी बीजेपी ने आरोप लगाया है बिल्कुर साफ तो अपने हाप अगर मुख्यमंत्री बनते रहना होगा अगर ममता बैनर जी को तो उन्हें सीट जरूर जीतनी होगी और छे महिने का उनको समय दिया गया है और इसको लेकर भी लगातार जिस तरीके से शोबंद्र ते इसको लेकर भी जो बीजेपी है वो कह रहे ही कि दवाब बनाया जा रहा है यह उन्हें इसनले say दीआ है अपनी ही मरजी से इस्वादिय ताकी जो मुख्यमंत्री बमता बैनर जी है वो अपने पद पर सही सलामत रहे अजय जी भले ही पीजेपी जिस तरीके से चुनाब हारी है वो तो है लेकिन साथी साथ जिस तरीके से खुद शिमेंदू अधिकारी ने खुद बीजेपी ने किस तरीके से मम्दा बनेट जी को पटखनी दी है वो तो सब ने देखा ही है ये भी बात बहुत अच्छी रही है कि जिस तरीके से खुद बीजेपी ने कहिना की अच्छी खासी सीट भी हासल की है और सबसे बड़ी बात यह है कि जो टीमसी ने आरूप लगाई है टीमसी कह रही है कि बीजेपी अपनी हार को पचा नहीं पा रही है और इसी के दोरान वेक केंदरे एज़ीशेंसियों के जरीये हम पर हमला कर रही है हम पर आक्रमड कर रही है क्या कहेंगे तो पिजेपी ने टीमसी को एक मजबूत विपाक्ष लिया है तो मुझे नहीं लगता कि पीजे पे इतनी हारी है नंदी कराम में शुबेंद्यु अधिकारी ने चैलेंज किया था कि ममता जीदी को वहां से जीतने नहीं देंगे और उसका रिजल्ट हुआ यह हुआ ममता जीदी को मुझी खान ली अब रही बात इस्तीफे की इस्तीफा दवाओं में दिया गया है और ममता जीदी अगर इतनी ही लोग प्रिया जी तो वहां से जीद जाती लेकिन ऐसा नहीं हुआ वहां की जनकारे इनको सरासर नकार दिया है तो इनकी जो हिटलर वारी छवी है ना वो आज भी लोगों के सामने वैसे ही तरह काम करती है देखिए ना कितने ही सेक्ड़ों कारे करता हुआ इन्होंने कैसे बहुत की गाड़ों था चाहिए चुनाओं से पैसने लीजे पैसे चुनाओं के बाद एलीजे एक टीमची निता को बादी पर गर्ड़ों के गर्ड़ों के गुका गया है असना देखा है यह सारी चीजे इन्होंने अपने सामने देखी है तो हिटलर वरी शवी मम्तरीदी की लोग सुस्थे दुल्म नहीं होई है आज भी बनी होई है तो लोगतर की रोड़ पे अच्डा की गई है तो उसके बारे में यह कुछ नहीं कहेंगे तो ये कहेंगे दवाव, दवाव बिल्कुल दवाव है, दवाव के कारणी इनके जो निता है, विदाय के वावनी पूरते सीफ़ा दिया है, तो ये बिल्कुल बात सही है कि दवाव पूरा चुना हुआ है, क्योंकि हिटलर रूपी रेते हैं, जिनके अनुसार ये चलती मम् आयगे लोगा, क्योंसार टूर दाड़े निता कह रहे थे कि तीयमिफे की कार्यकरता ट र torpedo करते हैं, भाजप भारते जंदा पाष्टी से जुड़े हूं हों काम करते हैं, जीशियो के सबसे बड़ी बार्ते जंदा पार्टी बनी है, इस को ना कारा नहीं जाने सब्कों अ और यह आपने साबित करते हैं, यह मानिये मेरे कहने से, लेकिन आगे तो बताते हैं कि TFC कहां वजूद करते हो, भारते जन्तापाटी विश्यों में कहां वजूद करती है, तो यह ना कहें कि दबाव नहीं था, यह भारते जन्तापाटी को मुगी खाने पड़ी, भारते जन निता भी लगाता जोड़े हुई है दया श्रंकर सिंग दया श्रंकर जी जिस तरीके से खुद बीजेपी ने कहा है कि सबसे बड़ी बात है कि भवानीपुर से आखिरकार क्यों सीट लगना चाहती है कोई और भी तो सीट हो सकती थी बिदान सवाकी वहां से चुनाप लड़ कित होती है दूसरी बात जिस तरह से मोधी जी अमिसा आजी ने चैलेंज किया था दो मई दीदी गई और बंगाल की जंता हमें बोर देया टीम सी के गुंड़े क्या-क्या सब्दों से नवाजा था और बोले थे कि दो मई को दो सो सीट पार मोधी जी ने बोला था ये जो हख़ा ता मोधी बनां दीधी था लेकिन दीदी ने मोधी को रहा है जीस परकार ते यक और एकार किन अंधी घ्रम में हम तो हरे नहीं हम लोगोंने तो चिनोटी शुकार करके लड़ने गये थे परॉंपर ग सी जो दे लेकिन जी परकार से मोधी जी ने ठारा रह ल dolphin मत् लेकिन जीस परकार से मोदी जी ने ठारा रह लिया किया और उसके बाद गिरी मंतरी जी ने काफी किया कुछ स्वियम लोग आये किये अब लोगों को जो गुमाते थे बंगाल की जनता ने आप लोगों को जूल चटा दिया मोदी की हवा खराप कर दिया और अब तो अगला चुनाव भी है और रही बाद जिस परकार कि ये लोग इंसा की बात करते हैं तो ये लोग बताएं ना कि जो नजियों में लासे मिल रही है जो हिंदु धरम का ठीकेदार बनके ये लोग घूमते थे तो दैशांकर जी राजा को बचाने के लिए एक सिपाही ने अपने आपको बलिदान दे दिया कह सकते हैं क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने इस्तिफा दे दिया भवाणी पुर से शोभन देव ने उन्होंने पूरा बलिदान ही दिया है अब उनकी लिए क्या कुछ करेंगे आप क्योंकि राजा को बचाना पड़ेग सिपाही के लिए क्या करेंगे वाब सिपाही के लिए क्या किया जाएगा सिपाही के लिए क्या होगा मोदी जी अब गिरी मंतरी जी बोलते थे कि हम आरा दो माई को सरकार नहीं बनेगी तो इस तिपा देंगे तो इस तिपा उनको देना चाहिए सवाल पूछा है कि अगर बचानी के लिए इस्तिफाह गालें और बलिदान दे दिया है तो किती हुचेज में कोई राजा नहीं है नहीं है हमारे पार्टी में सब लोग कारी करता होते हैं हम लोग अपने मुख्या के लिए हमारे पार्टी में काम किया जाता है वहां कि जन्ता के हित में काम किया जाता है देश की जन्ता के लिए किया जाता है परदेश के विकास के लिए का किया जाता है मांगाई गटाने के लिए, लोगों को रोजगार देने के लिए कार किया जाता है, लोगों को अच्छा सिष्टा स्वास्त की बहुस्ता के लिए कार किया जाता है, और राजा रंक बनने के लिए अपने पार्टी में ऐसा कोई सिस्टम नहीं होता है, यह दूसरे पार्टी मे एक और सवाल पर आपसे रहेगा क्योंकि बहवानीपूर से जब विदाजवा का चुनाब हुआ था तो बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा था क्योंकि रुदनिल घोश हार गए थे और उनको खुद शोभन देव ने हरा दिया था सबसे बड़ी बात ये है कि अब तो ठीक है ममदा बैनार जी वहां से चुनाब लड़ने के लिए जा रही है अब ये बताईए कि बीजेपी की तरफ से भी अभी रुदनिल घोश ही मैदान में आएंगे बिपक्ष की तरफ से जण रहता है कि लिए आख है रही है कि इडार जाओ अब ये इस बीजाम को लोगोई ऑफ अजय होगी बाकी बना बं में आख कि था आख..? बाखी बात नहीं हिए हिटलर की तो हिटलर मम्तादीदी हैं ये इनको माल लेना चाहिए लोगों के तो माल लिया है शायद इनका आपको भी पट्टी बनी रहे हैं और बीजे भी है हमेश्ची एक आरोग रगाता है कि हिंदो मुस्लिम हिंदी मुसलिम आप बाज्टे जंता बजनाम कर रहे हैं देश के राष्ट यह देश के परदानमंतरी के अपरे में अप शब्ट बहुते हैं अब यह बते हैं यह किसी मुसलमानों को निकाल दिया है क्या यह बार बार आरोग लगाते हैं बीजेपी पे लेकिसा जिस तरीके साब हिटलर वाली बात करेंगा हिट अब बात को साजा करने के लिए आपको बता दे अभी भी खेल और बाकी है और इसको लेकर भी लगातार दोनों पार्टियों की तरब से अभी ताबर तोड यहां पर आरोग प्रतरौप का दौर लगाता जारी है क्योंकि अब मुख्यमंतरी वामदाबाइनर जी भवानिप पांच सालों के लिए वो रह सकती हैं तो इसी के साथ इस रेपोर्ट में इतना ही देश तुनिया की तमाम ख़बरों के लिए देखते रहिए न्यूस इंडिया